लुए लुए तो लास्ट लास्ट में पाठ चुके थे जितना भी था टाइप सब डिस्क्रस कर चुके हैं तो इसमें कुछ बचा नहीं है जितना भी कोशन था मैंने करवा चुका हूं आप और आपको फीर भी लगता है इसने मुझे कुछ कोशन कर प्रक्रिस करना चाहिए सब्सक्राइब कर सकते हैं कोई दिकत नहीं है तो हम लोग आगे आप नेक्स्ट बढ़ते हैं ठीक है ना इस्टेबिलिटी आफ दा रेजोनेटिंग इस्ट्रक्चर मतलब यह कोई एक रिजुनेंस हाइब्रिड इस्ट्रक्चर का हम जानते हैं कि चार या पास या तीन या मैं क्या बोला हूँ रिजुनेटिंग इस्ट्रक्चर का अब हमें क्या करना है डिसाइड करना एस्टेबिलिटी कि कौन जादा उसमें इस्टेबल होगा जैसे मैंने बताया था वहां पे इसमाने जैकोई एक जैसा फिनॉल था वहां पे तो वहां पे उसका क्या बना था वहां चाड ऐसे बन रहा था रहे जईनेटिंग इस्ट्रक्च्चर उस पांच में से सब्से ज्रोधे इस्टैबल कॉन होगा फिर दूसरा कॉन होगा फिर तीसरा कॉन होगा फिर चौथा कॉन होगा ऐससे करके उसको और्रेंज करना है यह एस्टेबलीटी ओडर में आरे बात में हम यहां तक क्लियर है देखे दांस आपधे अलों बात कर जा रहे हैं यहां पहें क्या एस्टेबलीटी आफ दा िए डिजो नेर्टिंग ऐस्ट उबिटी आफ दा रेजो नेर्टिंग ओ हए डिलेट्ञ करना बार तक रहे होगा, इसके लिए कुछ e पहला क्या आता है कि जो निउट्रल रेजुनेटिंग इस्ट्रक्चर होगा ना क्या मैंने बोला निउट्रल मतला उस पर कोई चार्ज विगराइं नहीं है तो वह क्या होगा ज्यादा इस्टेबल होगा as compared to the चार्ज रेजुनेटिंग इस्ट्रक्चर होगा आपर क्या बोल सकते है कि निउट्रल रेजुनेटिंग इस्ट्रक्चर इज more stable more stable than any of the charged रेजुनेटिंग इस्ट्रक्चर जो neutral रेजुनेटिंग इस्ट्रक्चर होगा ना क्या होगा ज्यादा इस्टेबल होगा किसी भी चार्ज रेजुनेटिंग इस्ट्रक्चर से इस्ट्रक्चर से पर इजाम्पल तहां पर आर सी डबल बाउंड ओ ओ ओ ओ एच ठीक है कि फिर इसका हम लोग बना रहे हैं इस दोनों में यह क्या है आपका नियूट्रल मतलग कोई चार्ज नहीं है यह क्या है नियूट्रल रेजुनेटिंग इस्ट्रक्चर और यह क्या है आपका चार्ज्ट रेजुनेटिंग इस्ट्रक्चर तो दोनों में अब पूछा जाए कि बताई एस्टेबिल्टि क्या होगा यहां पर क्या बूलेंगे कि फॉर्स्ट ग्रेटर दैन सेकेंड पर दिकत यहां तक किलिए रहे हैं वह सेकेंड बात करने जा रहे हैं यहां पर दिए प्रेंगे डिए कि छ ब दोय अपर में अपरिघ ठीए वा बहें खॉर्प बहें कि इवे रहें तौय। ग्तैग जाए बहें ऑ्यिए अलावे धॉर्ण बहें रहें हैं दोय कि प्रेफिल्ट प्रिए स्टर व्रेंॉर्टर दोय। more stable is always more stable than the incomplete स्क्राइट के पास में कम्प्लीट होता है तो वह क्या होगा ज्यादा स्टेबल होगा जिसके पास में क्या है इनकम्प्लीट अक्टेट है एक आर सी डाबल बॉन्ड ओ पॉजिटिव चार्ज पाइब यहां पे बतां यह बाइक बॉटन कर लाएं इसका पो जाएगा एक रजाय यह लोन प्यक्सके पास में किसके पास में जादा नॉम्बर आफ क्या है कогда इलेक्टरान मतलब अपकत कम्प्रीट होने वादा उन में जाहिए लिखिछ आप दो चार दुछे यहां किण रेक्टर एक यहां पीजी देगी दोँचर दूचर दूचर डचरड़ेटे घ्राइग देकी जन चैनल यहां पटन थे अबले हैं वाम लोग incomplete octet मतलब हें यहाप पर बोल सकते हैं हम लोगों कि second is more stable than first second क्या होगा आपका more stable होगा first से तो दिखाद यहाँ तक clear है किसा पॉन्ट आप मोलों क्या बोल सकते हैं दिखें दॉन सब्साहूं पर the generating structure having more number of covalent bond the resultant structure having more number of covalent bond is always more stable more stable than resonating structure having less number of covalent bond resonating structure which is the problem which is the problem which is the problem which is the problem energy energy stability कि रिए आँ तक इहां पर कितने बांड़ है दो एक तीनी बांड़ है और यहां पर कितना है ती और एक चार बॉंड है इसे भी जादे इस अधा च्रेवल है और एक अधा जाधा स्टेबल है में ज़र्वार्सयायर और यह जादा इस्टेबल हो तो यह त्षाया तक क्लिर है तो यह तिन रिया है यह तक आगे बादी हम लोग देखते हैं आप के फॉर्स पॉइंट तो देना फॉर्ट पॉर्ट पॉर्ट क्या है यह तीन फॉर्ट के लिए ना अप लोगों को पर दिकत नहीं इस में ठीक है आगे अमनों बढ़ रहे हैं फॉर्ट क्या है फोर्ट पॉर्ट प्यूंट सुनिक धन ताह में इन केस आफ in complete in complete in complete octet charged species in case of in complete octet charged species check the stability of regenerating a structure especially in a generating a structure he gonna check the stability of presenting a structure according to check the stability of energy check the stability of charge in regenerating a structure according to their size or electronegativity in complete octet regenerating a structure in complete octet charged regenerating a structure in complete charge in case इस GoToability यह मैं हम लोग जो चेक करेंगे उस चाज का इस्टयबिलीटी जो रit À denट है वह किछ चेक करेंगे या तो इलाक्ट्र नीगे चेक करेंगे या तो उसके mobile जी से करेंगे फ्रडिकजी करेंगे इसक लिए थे फौक पल RC double bond O H आपको दिया गया है ठीक है ना इस तापको चेक करना कि कौन ज्यादा स्टेबल है यहां पर बात करना है स्टेबलीटी ऑफ रेजोनेटिंग इस्ट्रक्चर तुम जानते हैं पहले कि यह ज्यादा इस्टेबल होगा तो फॉस्ट क्या हो जाएगा ज्यादा हो जाएगा ठीक है ना अब यहां चेक कर रहे हैं देखता हूं सहां पर इस समझ में आड़ा होगा आप लोग विस यहां आपका क्या दूसरा रेजिनेंटिंग इस्ट्रक्चर वह पर आगया पॉस्टिव चार्ज होता है यहां पर बचा होगा और यह निगेटिव चार्ज आया तो यहां पर देखेदान से दो पहले से हैं कि अब काउंट कीजिए ते हां पर जहां पर चार्ज यहां भेम कार दिए क्या औॉट टैट मतलぁ इस अप्डार उपने क्या है 268 एलेक्टॉन यहां पर चकिजिए 224262 हन। अम प्रहां यहां फ्यक्रात हो रहां पर हम आप क्या बोलेंगे मिए कंपलीट औक्टade कंप्लेट far偌 2-2 अब यहां पे क्या होगा चाहिए यहांप चैथे क्या हुआ है किस बॉंट को तोड दी है वह टूट लग जै फीच जड कर्याँ और गे पर पर क्या गिए पोज़न्स रचे ला imminent हे हैं इसे मतल Fang इन अब दो नो बेड़ा को दिट है तो यह बांट नीचे के कि च्थे कर दिया गया की ति receivers बांट को जिसकी वैसे आगया है पाश्य च beggar हि के अगया चक Lobby मताइब बताया सेना कारवेन ञाइन तीन बॉन होता है और एक लॉंट प्रफ इलेक्ट्रों होता है यहां पर इसके पास नसौटि होगा नवीभी कितना हो गया दो दो चार्ट दो छे लेक्ट्रॉन कहले है तो क्या है यहाँ पर complete octet है यह दोनों में क्या है incomplete octet है यह दोनों क्या है अपका incomplete octet charged rejuvenating structure आड़ी बात पहुंज़ में incomplete अब देखे दान सहाँ पर यह तो इसी को फॉलो कर रहा है यह दोने structure इसमें क्या बोला कि आपको चेक करना है चार्ज किसके साइज और electronegativity थे हम जानते हैं कि यह दोनों के दोनों क्या है आपका second period का element है तो हम लोग किसे से चेक करेंगे इलेक्ट्र निगेटिविटी से चेक करेंगे जगेदान सहां पर निगेटिव चार्ज हम जानते हैं बताया लस्त में कि निगेटिव चार्ज मोर्स टेबल और इलेक्ट्र निगेटिव एटम सही है निगेटिव चार्ज हमें सा मोर्स टेबल होता है बेक्टीन अ ओर्सरों सब्साइब थे यहांपे थे इनए श्क्राइब हो फபीड हता है तो gemacht अर्सट इレक्टर निटर नित अर्फ जैने सब्सक करते हैं और द्युक्ter के लिगे साथ दॉ आमोल ऑन और जीबुदा युक्र करें तिटॉल आज में साय फिफ्ट पाइंट इंफ दॉ इंफ द सुंट the distance between the unlike charges, if the distance between the unlike charges decreases, then, if the distance between the unlike charges decreases, then, the stability of the regenerating structure increases. ठीक है? स्टिक्स पॉइंट का लिखेंगे, if the distance between the like charges decreases, then, the like charges decreases, then, the stability of the regenerating structure decreases. इस दुन पॉइंट को मैं समझा रहा हूँ अभी, ठीक है न? समनोट किजिए पहले. इस दुन पॉइंट है तो मैं समझा रहा हूँ यहाँ पे, समझी इस चीज़ को. समालने दम यहाँ पे क्या है? मैं पहले बात कर रहा हूँ यहाँ पे, अन्लाइक चार्जेज. तो अन्लाइक चार्जेज के मतलब क्या होता है? सुने दौन तहाँ पे. पॉजिटीब नीगेटिव चार्ज. ठीक है? पॉजिटीब लॉन प्रफिलेक्टर्ण. अरे बात समझ में? यह तब क्या है आपका? अन्लाइक चार्ज है. मतलब, सेम चार्ज नहीं है, डिफ्रेंट चार्ज है. को दिखते हैं आता है? इसमें बहुते हमाँ क्या है? अन्लाइक चार्जेज. तो सुचिए यहाँ पे, पॉजिटीब चार्ज और नीगेटिव चार्ज. यहाँ पे क्या है आपका? लोन प्रफिलेक्टर्ण. बीच में क्या करता है? वाई? बिकॉज पॉटेंसियल एनरजी इक रीजेट्उ कि यहाँ पे क्या होता है? पोटेंसिल एनरजी क्या करता है? डिफ्रीम पर ठीक है ना? तो यहीं पिमाल लेते हैं कि यहां पर पॉजिटीव चार्ज हैं तीक है और यहां पर पहला डेजूनेटिव होगा से इस थीमवे को जहां पर टिस्टेंस कम है बत वास अनों Market कुर पो टनी में आनलाइक चाजाज डिकरीजेच भैताइब div उन्हों बोल सकते हैं कि third is more stable than second than first पर दिकत यहां तक clear है यह था क्या आपका unlike charges का बात ठीक है न अब बात में जा रहे हैं कि इसका like charges like like charge क्या होगा positive positive होगा क्या होगा negative negative होगा क्या होगा negative loan pair of electron होगा नहीं नहीं हो सकता है positive positive हो जाए negative को कि अगropri consumo हो जाए तो निगेटिव चार्ज और लों पर फिलोटून हो जाए यहां पे क्या होताए कि डिस्टेंस अब बोल्सक्टेंस आख क्लिती करता है तो एस्टेबलीति 01 को डिक एधिक और使ंशन यहाँ पर इंक्रीज कर जाएगा फार Karena क्या कर जाएगा जब आपर इंक्रीज कर जाएगाद आप अधे लिख सब्सक्राइब ले पाल सब्सक्रार च लिपलों कि दिखत यहां तक के लेड तुम है क्या बोल सकते हैं रहावां पर यहां पर फोश्ट में कि हा यहां पर आटम पर आगए अब तीनों पूछा जाके बताएं कौन ज़्यदा टेबल तो क्या बुलिंग आपर पर से ज़्यादा होगा इस्टेबलिटी कम हो जाएगा मैं आपर क्या बोल सकते हैं फार्स्ट ग्रेटर दन सेकेंड ग्रेटर दन थार्ड प्रदिकात यहां था किलियर है इस नोट कीजिए अप यहां तक आप लोग को पाच पॉइंट छे पॉइंट चिपा है पहला point क्या था यहां पर, कि neutral resonating structure is more stable than the charged resonating structure, ठीक है न, the complete octet, second क्या था, complete octet resonating structure is more stable than the incomplete octet resonating structure, फिटार क्या था, the resonating structure having more number of covalent bond is more stable than the resonating structure having less number of covalent bond. 5th किया था, यहां पर, in case of incomplete octet charged resonating structure, check the stability of the charge in resonating structure according to the electro-negativity or size, ठीक है न, फिटे न, फिटे चाहिवा था, फिटे फिटीन पर, कि फिटे था,व जो था, if the distance between the like charges, sorry, unlike charges, इफ दिस्टेंस बिट्मिन दा लाइक चार्जेश दिप्रीजेश देन देस्टेबिलिटी आप पर इपका छे पॉइंट था अब हम लोग इस्पे क्या करते हैं बेस्ट कोशन करते हैं इसको नोट किजिएगा पोशन किजिएगा कहीं भी डाउट होगा तो मैं बताऊंगा यहां पर ठीक है न फिर इसको मैं एक्स्पेन करूंगा भी जास्ट ठीक है न लोट किजिए कोशन चलिए आप लोग कोशन कर लिया होंगे लाईए आप में देखे दान ताहां पर यह फास्ट ले लिजिए है in 2nd a night for for see if you had perfect अब जान पर फोर्ष्ट और जो फ्रोंटी ना हिए थाइन जात्ते हैं कि फोस्ट इजट इप्वाल टू फिफट दोनों का क्या हो गाई सब्रेंट सेम होगा अब देख दान ताहां पर यहां यहाँ पाजिटिव यहाँ पैस्टिव फोंग्को यहाँ वजाएगे का धिस्टन्स ज्यास उगा ना यह लोगा लेकिन टू और फॉर्थ दोनोंका दूर प्हें सेम आरे बात्वाज में हमन फहें क्या है कि तू gli जुकौब्ड हुष चाहिए और फॉर्थ निस ने बाइन है तो और पॉक् unhealthy डौक रhels क्या हुआ कि बीच्ञ क्या है इसलिक यहां पर फिलाश्न क्या हो गया थार्ड अब यहां पर चकी जीए न्यूट्रल है तो वान कमल बोलने हैं कि ज्यादा एस्टेबल होगा वान बोला अब यहां पर यहां पर सारी आटाम का अक्टेट कंप्लीट है चेक कीजिए आपको डिजुनेटिंग इस्ट्रक्चर जो करने आता है के आटिजीर नहींता कि देख्षा आप में यहीं तो बनाया होगा यहां तो आ अ चला गया रिजुनेंस में तो बचन हुआ है bew यहां पर क्या है और यहां पर किया आपका को इनकंप्लेट लीट अधिए मतलब वंप्लेट का जादा होगा जाइशी बात है फिर यह रिजनेंस कि यह चक कीजिये यहां भी क्या है complete आप्टेट यहां भी क्या है complete आप्टेट क्यों यहां पर एनके पास में क्या है एक होता है नो लोन प्रफलेक्ट्रॉन यह भी तो जिनें से पाटिसिपर कर सकता है कर सकता है यह बना दो स्ट्रेक्टर यहां भी complete आक्टेट क्या होता है complete होता है क्या है अब दोनों क्या हो गया complete आक्टेट कैश्ण करेंगे हाप ते देगए दन सापे अब कि इसका हम चेक करेंगे क्या अब यहां पिक्या है ओ पर पॉज्टिव चार्ज है ठीक है ना यां पर एन पर पॉज्टिव चार्ज है उप निगेति निगे आइसे हgy navy अब यहांपर कहा है और यहां पहीं का न्पर पॉस्टीब चार्ज हूं समख्यानते हैं कि पॉपउस्ट्टिब चार्ज और सब्स क्योंकि यह क्या है सब्सक्राइब कि अधने रिचाविक नकिकों मोरा मोल क्या जाए यह बोलगों को कि rhymes है यह संसलें तो मतलब वन्जाज होगा किसे प्यूर्ष से झाघ में चेक करना है अपको नीच क्लिखे वाल ज्यादा स्टेबर चेकर जाली फट आफटdon दॉन ताँ में पर फॉक्स न च थे एंगे पास पता है क्या होता है लोन पैर आफ एलक्ट्रॉन तिसज़ाँ है ना पर निलेक्टिव इनलोन फ्लेक्टॉन अगल वागल अनेश्टेबल लायक चारजेस अगर सबसे कम होगा इसको लेते हैं इसको लेते हैं और इसको फोर लेते हैं अब यहां पर चेक किजिए कौन ज़्याद स्टेबल होगा यहां पर ओक्टेट कमप्पलीट है यहां यहां पर ऑक्टेट कमप्लीट है और यहां पर आपक सब्सक्राइब यहां पर चला गया सबस्क्राइब नस्दीख है अन्लाइक टीर्ट में ज़्याद सब करेंड तो यहां पर क्या जाएगा तो यह क्या जांते हैं कि अपया जादा हो कि इनकम्प्रिट अप्टेट वाले का पिर इंकम्प्रिट वाले इसे आज तो नों का जादा होगा यहां तो यहां तो यहां तो बात क्लिर हो चुकी है इस्टेबिलिटी आफ दर डेजुनेटिंग इस्टर्चर कैसे निकालते हैं सब्सक्राइब हो चुका है अब आगे बढ़ते हैं जो जुश्ट मैंने भी नाम लिया था क्रॉस कंजूगेशन का वहीं बिताने जा रहा हूं यहां पर देख दान साम पर क्रॉस कंजूगेशन एंड एक्स्टेंडेड कंजूगेशन क्रॉस कंजूगेशन एंड एक्स्टेंडेड कंजूगेशन ठीक है ना देख दान साम पर क्या होता है क्रॉस कंजूगेशन समझते हैं चीज़ को अमलोग क्रॉस कंजूगेशन क्या होता है सुनिए अधान से आपने है धिन अपार्तिकुलरर विन अपार्तिकुलरर ग्रूप इज इन is in conjugation with other two groups and other two groups are not in conjugation with each other, then this case is known as cross cross-conjugation cross-conjugation for example for example pi in conjugation pi sigma pi pi sigma pi sigma pi sigma pi sigma negative pi sigma pi pi sigma pi but these two groups are not in the other side of conjugation pi. pi sigma ये जो दोनों पाइं बॉन धृट ए वह आपऺस में और संमें नहीं को धिकरते नहों तक यह भी क्या क्या लाइगा क्रॉज क Warsz ृट ने का श्यूर और को अब श्र हों लोग करते हैं आप पर इंपिजा एक्स्टेंडेट आप कंजूगेशन तो एक्स्टेंडेट कंजूगेशन क्या होता है देखे दाँ तहां पे वेन आ पाई बॉन्ड इज दी लोकलाइज़ इन दा आ हम डाई पाई ुबन इडि लोकलाइज़ इन वहमा चॉबने इन आ में तो औ में पाई भनी लोकला इ apr तो को एक्स्टेंडेड चांजूकेशन ना गोडह लोग एक्स्टेंडेड अगेशन बोलते हैं ठीक है ना देखर दाओं से हाप essa पर और है आ का येया तरह से पाई जो ब्लाइ में होगा पाई जो एलेक्टोर फ्लाइव यया तो इसके ताहर चाही दाएगा या इदार से इदार जायगा, तो एक रिल डाक्स इम जा चाहरा है अरे बात वाज में तो क्या बुलेंगा हम लोग extended conjugation, नोट किजी इसको प्रेयर होगा तो दिखे था हम पे cross conjugation आपे यहां पे extended conjugation, ठीक है न cross में क्या था यहां पे कि when a particular pile when a particular group is in conjunction with the other two groups and the other two groups are not in conjunction with each other then this case is known as what? cross conjugation ठीक हमनों क्या पढ़े यहां पे extended conjugation, क्या था? extended conjugation, when a pi electron pair is d localized in the same direction then it is called what? extended conjugation अब देखे दानता हम पे यहां पे क्या point लिखने जा रहा हो जा देखे दानता हम पे cross conjugation and extended conjugation का cross conjugation and extended conjugation में क्या होता है? कि extended conjugation में क्या होता है कि pi electron होता है same direction में delocalize करता है ठीक है न? लेकिन cross conjugation होता है उसमे same direction में pi electron delocalize नहीं करता है जिसकी वज़ा से यहां पे क्या होता है? जो extended conjugation होता है क्या होता है as compared to the cross conjugation if the number of pi bonds is same कहने मतलब क्या है क्या होता है कि extent of resonance होता है वह slightly decrease कर जाता है जिसे मैं देखते हैं आप एक्जांपर के तो पर सबस्ते है चिसको देदान तहाँ पर है अगर आप से पूछा जाए इसमें बताईए कि कौन ज़्यदा स्टिबल है यहां पर क्या होगा कि यह ज़्यदा स्टिबल हो कौन extended conjugation extended अगर्यद अगर्यन चाहिए और ये क्या आपका i क्रॉस कांजूरुगेश्ण थीक है तो यहां पर यहां पर क्या होता है यह जो पाई बॉन्ड है ना इधर में जाएगा आप ठीक है तो यहां पर इस अधिया इतने क्या क्या को दिया क्या क्या करते हैं आघे इँगेंगेशन को कके..? इदा लोकलाइज करेंगा यहां से यहां ते और यहां ते आगे यहां से आ गया और जर्म जाएगा लेकिन यहां पर क्या है आगे बढ़ा फिर आगे बढ़ गया यहां प्रेजनेंस ज्यादा होगा ठीक है ना क्या बोल सकते हैं कि डियू टू क्रॉस को कांजूगेशन कि दा एक्स्टेंट ओफ रेजनेंस डिक्री जैज स्लाइटली वह ज्यादा डिक्री नहीं करता है हलका सा डिक्रीज करता है so if the molecule having same number of pi bonds if the molecule having same number of pi bonds same number of pi bonds same number of pi bonds then extended conjugation is more stable then cross conjugation क्रॉस कांजूगेशन कारण क्या होता है कि जो extent of residence होता है वह slightly क्या होता है इस वज़ेशन से क्या होगा अगर molecule के पास में का सेम नमबर पाइबाइबाउंड होगा तो वहां पर क्या होगा कि इस प्रॉस कांजूगेशन का अपर स्टेब्लीटि इस लाइटलीट्र कर जाएगा ऐस कांपेट टूदा एक्स चैनल कर जूगेशन तो दिकत यहां तक क्लिर है अगर मुझा बात करें स्टेब्लीटि और का कर दो को बताना है stability order ठीक है ना मैंने पहला यहां पर कॉशन लिया यहां पर क्या कर लिए इसको इसे बताना है आपका stability order किसा ज़्यादा होगी सा काम होगा देखिए यहां पर क्रॉस्ट में देखिए क्या यहां पर क्रॉस्ट कर देखिए में देखिए आंपका यहां पर क्या आपका एक्षटेंडेड यहां यहां पर क्रॉस्ट Len यहां फरक टॉस्ट का यर्च होगा यहां पर क्षटों संब कर दाख tuttiền यह यहां से एक किजिए और आपगे यहां पर नमबर और रशॉम नहीं है आप एक है यहां पर दो है अध मतलब और सीचूशन नहीं है क्रॉस एंट एक्सफेंड़ का ठीक यहां पर फिकतनु नंबर ऑफ आरेस्ट यहां पर बहुत ज्यादा ओकर इत時候 क्या ऊछाधा श्थ करेगा क्रास करेगा क्रास करेगा इसलिए और यह क्या होगा नमड़ पाइब नुन चाहिए इप द मॉलेकूल सेमने नुट्वाइब और देल एक्स्टेंडर कंजीगर से मोह स्टेबल दैन रस नौट कीजिए आगे बढ़ते अब यहां पर टर्म है यहां पर एक्की वैलेट जनेंस एक्क्यू वैलेंट एडिया जनेंस बिकर दान तहां पर एक्क्यूएंट रेजिनेंस क्या होता है तुनिया जांता है आप एक्सामजी से डियाफिनिसन आप एक्क्राइड गिए। एक गिए छेविए दिस्विएंट लग्विए है इंडी लग्विएी जनेंस एक्षेड़ मांगे। less distribution of charge when all the resonating structure exactly identical, is known as it is characterized by high dispersion of charge, it is characterized by high dispersion and less distribution of charge when all the chemical structures are exactly identical, स्जिकल ठीकल ठीकर ना ब्रिदावन जहां पे उसका वलता हम एक की वड़ेंटे जनेंज क्या होगा कि जो चार्ज है न उसका क्या हुआ होगा बहुत ज्यादा होगा डिस्टिबिशन काम हुगा कि इसमार निगेटिव 쓰 चार्ज है और निगेटिव हैं जो दस करवनाइटम है तो वहां तो क्या है कि यहां पर चार्ज बहुत काम हो रहा है। बहुत काम हो रहा है कि और यह कब बोगा जब और डा डेटिनेटिंग स्ट्ट्टर और आइडे इग्जाक्तली आइडेंटिकल ठीक है नाव एग्जांपल से समझाता हूं चिज़को दिग्जान साहाँ पर हैं इसका हमने ड्राइटिंग अपर तो ओपन निगेटिप डॉपल बॉंड ओ चेकिजी यह दो आइडेंटिकल है यह क्या है आपका है इग्जाक्तली आइडेंटिकल ठीक ना यहां पर दिश्टिबूशन कम हुआ है लेज दिश्टिब्यूशन आफ चार्ज बट इइंट हई डिश्पार्शन पर आफ चार्ज गायर कहedy क्या है कि से डिस्ट्रिबूशन कम है मतलब कंए टाम पर डिस्ट्रिबूशन क्या है । जैसे निगतिव चार्ज है एक नीगेटिव चाह्ज क्या है की बोल्क टेट्व है लेकर नीटा है वही नीगेटिव चाहर दस कार्बन आटम पर जिंट है थेक है Then mismo तोवहाँ पे डिश्रिBूशन ज्यादा है C necessary था यह क्यों कैंकी जो आक्षिय जो यहां पर more electronegative atom है वह क्या कर रहा उस निगीटिव चार्ज को इतना ज्यादा It's stability provide कर रहा है जितना की दर carbon मिल के भी नहीं कर पा रहा है उस B बसक्रेटिव । अरे बसक्राइब कर साफकित को इसलिए के जाता है अगर दोनो स्थ Once अगर identical होते हैं सेम होते हैं तो वहाँ पर क्या होगा कि जो निगेटिव चार्ज है निगेटिव अगर मालोगी तो उसका वहाँ पर distribution कम भी है लेकिन वहाँ पर dispersion क्या है बहुत ज्यादा है तो उस्सों क्या बोलेंगे और equivalent regionating structure में जो extent of resonance होगा वो बहुत ही ज्यादा होगा है अब यहाँ पर एक पांट और भी बोल तके हैं क्या the extent of resonance in equivalent resonating structure the extent of resonance in equivalent resonating structure is much greater so its stability also increases कि इसलिए इसका इसलिए क्या होगा increase करेगा को दिकात यहां तक किलिए है पर एक्जांपल मैं आपको बताता हूं यहां पर जैसे माल लेदेंग लोग क्या यह आपको यहां बताना है एस्टेबलीटी है कि अंट डिद्क टिए तुपर निगेटिव चार्ज और यहां पर है और यहां पर कैसी डेबल बॉन्ड़ को पर निगेटिव चार्ट के disgusting कि अब अब दवां सकांपे जब यह निगेटिव करेगा तो है लोकर जाए है तिरफा सिर्फ सिर्फ कर यहां पर अजाएगो यहां है यहां पे डिस्टिबिशन कम है यहांपे निगेटिफ चापर चार्ज का डिस्ald डिस्टिबूशन कम है लेकिन वह उसका dispersion जादा है डिस परशन आता मतलब क्या कि निगेटिव चार्ज जो है वो इलेक्टो निगेटिव एक्टम पर रिजिनेंस के दुबारा जा रहा है बट यह क्या है निगेटिव चार्ज जानते हैं कि निगेटिव चार्ज इसेबल और मोर इलेक्टो निगेटिव ऐटम not in the less electro negative atom भले यहां पर जोड़ है भृट यहां पर इतका distribution बहुत ही कम है यहां पर distribution तडी यहां पर distribution बहुत ज्यादा है यहां पर distribution कम है बाट यहां पर dispersion कॉंद यहां पर डीस परशन जादा है जब्लिकत यहां था किलिए है कि निगेटिव चार्ज मोड इस मोड इलेक्टो निगेटिव एटम पर फीर से दुबारा रिजुनेंस करके आ रहा है कि यहां तक विसके वहां पर एस्टेबिटी इसका क्या होगा बहुत ज्यादा इंग्रिज करता अचानक्षिन इसलिव बोल सकते हैं कि यह क्या होगा मोड इस्टेबल होगा तो दिखाते हैं तक किलियर है कि अधरांजाम पर इसमाल लेते हैं इसका हमें जो करना है इक्यू वैलेंट डेजुनेटिंग इस्टक्चर जो किजिए इसका कर सकते हैं कि अधरां बोल लेते हैं दो आपन कि अवा खर करें यह रहां दाए हम पे हैं अगाम इसब जो करेंगे एक्विवेलेंट रिजिन इस्ट्रॉक्च्छर जिसे जो करते हैं न रिजिनेंस वैसी कीजिए पिछ नहीं इसमें यहां पे क्या जाएगा आड एस ओ पे क्या जाएगा इंगे टिप चार्ज डबल बाउंड ओ डबल करके यहां पे आ गिया यहां पर क्या बन गिया आड एस डबल बाउंड ओ डबल बाउंड ओ वह पे क्या आ गिया निगेटिव चार्ज तो दिखते यहां तक क्लियर है इसे हम लोग बनाएंगे अगर रिजुनेंस हार्बी डेस्टक्चर ते क्या बने गया पर देगे दान आपे आर एस पार्शियल डबल बाउंड डेल टा निगेटिव डेल टा निगेटिव और यहां वी क्या जाएगा पर देल टा निगेटिव ठीकना अधिक दान आपे निगेटिव चाह पर जेंट है मोर्ड लेक्टा निगेटिव डान बलाव यहां पर क्या आए डिस पर्शन है जेटिश्टीबूइशन का में था मिःटर आपे खिल यहां हो कोढ़ेा पत्या पनेगा प्हला अ याहां पर क्या बनेगा यहा राया जाएगा डाबल बारंड्स ओ तो पे निग्यंट्प चार्ज क्लोंड है यहाँ पहीं और दॉर से घरनेंज अ बदाए हैं पकिया बन गया यहां पर क्या है धबल बॉंड यहां पर क्या है टबल मांड हो हे यहां वार्ट भी आ गया । यहां पर ओपे निगेटिव आगिया ठीक है उसके वाद यहां पर फिर क्या होगा लिजनेंस किया पुता यहां पर क्या बनेगा डवल बार्ण ओपन निगेटीव डवल बांड ओट डवल बांड ओपन निगेटीव जब आगे जिनन्स हो पाएगा चाट कीजिए यहां से करते हम लोग इसे फस्स सब सबसें कि यहां था वाल याँ और यहां पर आगे नई बन पाएगा पीटना चाइए हम इसने बना तीन मिद्いきत यहां तक यहां बनाएंगे समय के आडिजनेंस हाइब इस्टाक्टर तो क्या बने गया पर दिखें दान तहां पर ओ ओ ओ ओ ओ ओ ठीक है मतलब पाई लेक्ट्रून कहां ते कहां दी लो क्लाइश करेगा इसमें इस पूरे रींग में यहां भी यहां भी यहां भी डल्टा-negative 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 तो, चो कि जेए इसको क llevा है यहांपे कितना बना आपका खॉर्ड एक्युवे लेंट रजो ने इइटिंक एस्ट्र चुर्ड और यहांपे बना थे-टीव एक्युवेल ने रख़ वेलेंटर्गेंट इश्चर्चर्ट्चर्च अडिए बैने एक्यु वेलेंट रगा दुट्टर्च हैंगे लिए एजुनेटिंग एस्टाक्टर ठीक है ना तो दिकत यहां तक यहां वच्छा कीजिए यह पात यहां पर क्या है लोन प्रेफलेक्टर रेजनेंस किया तो यहां पर क्या बनेगा NH2C NH2 double bond NH2 पर positive charge फिर यहां पर रेजनेंस किया N पर positive charge double bond C NH2 NH2 ठीक ना किलिर यहां तक माँ बात करेंगा पर क्या हां पर क्या हां रेजनेंस हाब बिदे श्टक्चर पर भी और आधा पाजटिव डिल्टा पाजटिव डिल्टा पाजटिव ठीक है ना कि लिए यह क्या था आपका total equivalent यहां लेंट रिचने टिंट डियूर्य टिक चाँ ठीक यहां लोग कि यहां से होगा यहां पर सकते हैं कि bond length in all originating structure equivalent is same ठीक है ना कि लिए यहां तक जो bond length होगा ना equivalent originating structure में वो क्या होगा आपका स्थेम होगा क्या ना कि जो bond participant card and resonance में उसका length same होगा लोहां तक कि लिना तक पर यहां भी शेम होगा यहां पर शीयो बॉंड ठीक ना सिय मॉन्ट कि भॉण्ड कव यहां पर सेम होगा यहां पर कैंपी आप सीन भॉंड रोगव सेम होगा लिया तक तो क्या बुलता मिन यह की वैलेंट रेजन नेटिं इस्ट्र क्ट दिस्टिब्यूशन होता है थिक ना टीफा तक जब शारे तो जाथे और स्ट्रक्ट्ट्र क्या होता हैं तो क्या बोलते हैं उसको इक्युवेलेंट रिजुनेंस बोलते हैं वह दिखते हैं तक क्लिए है यहां तक पड़ी है आप लोग फिर ने श्राथ में करेंगे